दोस्तों बात करें बॉलिवुड इंडस्री की सबसे यादकार फिल्मों की तो उसमें फिल्म मैंने प्यार किया सबसे आगे होती है जिसमें अभिनेता सलमान खान ने तो अपने अंदाज से दर्शकों का दिल जीता ही था पर उससे जादा दर्शकों के दिलों में भाई थी अभीनेत्री भागेश्री जिन्होंने इस फिल्म में सुमन के किरदार में खुद को काफी परफेक्टली पेश किया था जिसकी वज़े से दर्शक आज भी इनकी इस मासूमियत पर फिदा है लेकिन दोस्तों अभीनेत्री भागेश्री के बारे में तो काफी कुछ आप जानत जिनके बारे में अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रही वीडियो के अंध तक पर उससे पहले आप इनके लिए इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इसके हुए इन्हे साल 1989 में आई फिलμ मैंने प्यार किया में सुमन का रोल ओफर किया गया जिसमें इन्होंने अपनी खूबसूरत और मासूमयत और भोले अंदास से दर्शकों का खूब दिल जीत लिया था। अपने करियर को एक बार फिर से शुरू कर चुकी है और जल्द ही राधे श्याम फिल्म में नजर आने वाली है लेकिन बात करें इनके बच्चों के बारे में तो इनका एक बेटा और एक बेटी है जिन में सबसे पहले बात करें इनके बेटे के बारे में तो उनका नाम अभि कि शूटिंग में बिजी हैं बता दें अभिमन्यों और इनकी मम्मी के बीच में काफी अच्छी बॉंडिंग है जो कि एक दूसरे से अपनी हर एक बाद शेयर करते हैं और हमेशा एक दूसरे की छोटी-छोटी खुशियों का काफी ख्याल भी रखते हैं जिसकी वज़े से इ इनकी बेटी के बारे में तो उनका नाम अवंतिका दसानी है जो कि प्रोफेशन से एक अभिनेत्री हैं जिन्होंने हाली में आई वेब सीरीज मिथ्या में अपना डेब्यू किया है बता दें अभिमन्यों की तरह ही भागश्री का अपनी बेटी से भी काफी अच्छा आएंगे आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवुड से जुड़ी ऐसी तमाम ख़बरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें